हेलो स्टूडेंट्स, आज हम geometry की one of the most important theorem जो कि cevas theorem है उसका प्रूफ देखेंगे। ठीक है, ये इम्पोर्टेंट इसलिए भी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसका जो रिजल्ट है वो डायरेक्टली हमें आ, बहुत सारी ऐसे प्रॉब्लम है जहाँ हम उसका रिजल्ट यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं पहले आपको बता देता हूँ कि ये theorem कहती क्या है और उसको प्रूफ कैसे करेंगे। ठीक है, तो एक हमने triangle कंसीडर करा, ठीक है, और इसके तीनों वर्टेक्स से हमने लाइन ड्रॉ करी जो कि एक पॉइंट पर आके मिलते हैं। ठीक है, उसको मैंने नाम दे दिया ओ, इस पॉइंट का नाम दिया ओ, और इन्हें मैंने एक्सटेंड कर दिया। ठीक है, ये पॉइंट है ओ, ये ए, ये बी और ये सी। ठीक है, इसे मैंने बोला डी, इसको बोला ई और इसको बोला एफ। ठीक है, तो बी ई जो लाइन है बी ई और एफ सी और ए डी, ये तीनों लाइंस को हम बोलेंगे कंकरेंट, कंकरेंट लाइंस। कंकरेंट क्यों? क्योंकि ये तीनों एक ही पॉइंट से पास हो रही है, इसलिए ये तीनों लाइंस क्या होगी, कॉन्करेंट लाइंस, और इन्हें cevas भी बोलते हैं, cevas. ठीक है, अगर किसी triangle में हम वर्टेक्स से लाइन ज्वाइन कर रहे हैं और वो किसी एक पॉइंट ऐसा है तो so according to cevas theorem B D by D C into E C by A E into A F by F B that will be equal to 1। ठीक है, ये है cevas theorem का मैथमेटिकल फॉर्म। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं, हम कैसे करेंगे, ठीक है, वो मैं आपको बताता हूँ। मैं ये रब कर देता हूँ। हम अभी triangle कंसीडर कर रहे हैं, triangle O B D and triangle O D C। ठीक है, अब हम ये दोनों triangle देखें ओ बी डी और ओ डी सी, तो इन दोनों ट्रायंगल्स की हाइट जो है वो सेम है। ठीक है, तो अगर मैं इसका एरिया निकालना चाहूँ, area of triangle O B D ये हो जाएगा one by two into B D into इसकी हाइट मैंने सपोज एच ले ली, ये क्योंकि दोनों हाइट बराबर है, और area of triangle O D C is equal to one by two into इसका बेस है डी सी इंटू इसकी भी हाइट है एच। अब मैं इन दोनों का रेशो ले लेता हूँ, ठीक है। तो area of triangle O B D, O B D, इसको डी जैसा लिखता हूँ, इसे भी डी जैसा लिखता हूँ, divided by area of triangle O D C, that will be equal to B D by D C. ठीक है, अब मैं कौन कौन से triangle ले रहा हूँ, triangle ए बी डी और triangle A D C. Now in triangle A B D and triangle A D C, इन दोनों ट्रायंगल्स की भी हाइट क्या रहेगी, सेम, क्योंकि बेस भी सेम है और ठीक है, तो इसका एरिया मुझे निकालना होगा, तो area of triangle A B D would be equal to one by two B D into इसकी हाइट ले लेता हूं मैं कैपिटल एच, ठीक है, और area of triangle A D C would be equal to one by two into इसका बेस है डी सी इंटू इसकी भी हाइट है कैपिटल एच। अब इन दोनों का रेशो ले लेता हूँ, तो एरिया ऑफ triangle, सॉरी यहाँ triangle लगाना है, area of triangle A B D divided by area of triangle A D C that will be equal to B D by D C. ठीक है, तो इससे हमें क्या पता पड़ा कि ये वाला रेशो और ये वाला रेशो इसके बराबर है और ये रेशो भी इसके बराबर है, तो ये और किसके बराबर हो जाएगा, area of triangle O B D by area of triangle O D C. ठीक है, तो ये रिजल्ट अभी हम यूज करेंगे इसको प्रूफ करने में। ठीक है, मैं इसको रब कर देता हूँ।
ठीक है, तो हम यहाँ तक आ गए। अब मैं थोड़ा सा रेशोस का आपको एक हिंट लेना चाहता हूँ उससे। अगर आपके पास कोई रेशो हो ए बाय बी बाय बराबर हो सी बाय डी के, ठीक है, तो आप इसको ऐसा लिख सकते हो A by C is equal to B by D. ठीक है, और मैं क्या करता हूँ, दोनों साइड में वन माइनस कर देता हूँ तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। तो ये हो जाएगा A minus C by C is equal to B minus D by D और A minus C by B minus D is equal to C by D. ठीक है, तो इसका मैं यूज़ करना चाहूँगा। ठीक है, अब ए को मैं मान लेता हूँ, सॉरी ए हो जाएगा हमारा area of triangle A B D और बी को मैं मान लेता हूँ area of triangle A D C, C हो जाएगा area of triangle O B D और डी हो जाएगा area of triangle O D C. ठीक है, ये रेशो मैंने आपको समझा दी है। अब बस ये रेशो का हम यूज़ करेंगे और रिजल्ट को निकालेंगे। ठीक है, तो बस हमें अब इसकी ज़रूरत है बस, तो मैं बाकी रब कर देता हूँ ये, और ये मैंने वैल्यूज़ लिख दी है, अब मैं इसमें पुट कर देता हूँ। एक ही जगह area of triangle A B D minus area of triangle ये सी ओ बी डी, ठीक है, upon area of triangle B किसके बराबर है, A D C minus area of triangle कौन सा बच रहा, D O D C, triangle O D C, ये किसके बराबर है, C by D. C by D मतलब ये सी बाई डी मतलब area of triangle O B D by area of triangle O D C. ठीक है, और area of triangle O B D by area of triangle O D C किसके बराबर है, B D by D C. तो ये किसके बराबर आएगा, B D by D C, और मैं ऐसा लिख देता हूँ, सी की जगह आप ये पुट करेंगे area of triangle O B D by area of triangle O D C.
ठीक है, अब मैं इसको रब कर देता हूँ। अब आप देखिए area of triangle A B D मतलब ए बी डी ये पूरा हो गया, इसमें से आपको ओ बी डी माइनस करना है। ठीक है, तो क्या बचेगा area of triangle A B O, तो यहाँ बचेगा area of triangle, triangle A B O divided by ये ए डी सी है, है ना, ए डी सी में से माइनस करना है ओ डी सी, ये ओ डी सी है, तो क्या बचेगा A O C upon area of triangle A O C, that will be equal to B D by D C. ठीक है, तो मैं आपको बताता हूँ, मैंने ये एरिया और ये एरिया का रेशो जो है B D by D C के बराबर लिखा है। ठीक है, सिमिलरली अगर हम यही प्रोसीजर, आ, ये वाली साइड के लिए फॉलो करें, सिमिलरली अगर हम ये वाली साइड के लिए फॉलो करें तो मैं ई सी बाय ए ई को लिख सकता हूँ, E C by A E would be equal to ये वाला एरिया डिवाइडेड बाय ये वाला area, so that will be equal to area of triangle B O C upon area of triangle A O B. ठीक है, अब मैं ये वाली साइड लेता हूँ तो A F by F B would be equal to area of triangle A O C ये वाला upon area of triangle B O C upon area of triangle B O C. ठीक है, और इसको भी मैं इस फॉर्म में लिख सकता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ area of triangle A B O upon area of triangle A O C, इसको रब कर देता हूँ। ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, इसको, इसको और इसको मल्टीप्लाई करता हूँ टुगेदर। ठीक है, इसका राइट हैंड साइड, इसका राइट हैंड साइड और इसका राइट हैंड साइड और इसका लेफ्ट हैंड साइड, इसका लेफ्ट हैंड साइड और इसका लेफ्ट हैंड साइड, तीनों को मल्टीप्लाई करता हूँ। तो आप देखिए ये किसके बराबर आ जाएगा, right hand side into right hand side, B D by D C into E C by A E into A F by F B, ठीक, equal to area of triangle A B O by area of triangle A O C into area of triangle B O C by area of triangle A O B into area of triangle A O C upon area of triangle B O C.
ठीक है, A D B, A O B, A B O, A O, सब ओ। ठीक है, अब आप देखेंगे कि ये इससे कैंसिल हो गया, ये ए ओ सी इससे कैंसिल हो गया और ये ए बी ओ इससे कैंसिल हो गया। ठीक है, सो यहाँ पर क्या आएगा, वन, तो B D by D C into E C by A E into A F by F B, it will be equal to one, and this is the proof of ceva's theorem. आपको वीडियो पसंद आप लाइक कीजिए। Thank you so much. आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.